कौन बोल रहा है? चलाव मत, और मेरी बात अच्छी तरह से अपने भेजे में उतार ले तुने मेरी राख मंगवाई ती टीका लगाने के लिए मैंने तेरे भड़वो की राख भेजिये, पूरे बदन को लगा ले ठंडा कर, अपना भेजा ठंडा कर चतुर सिंग के आत्मियों के चिता जलाना, तुम जैसे पाग़नों की पस की बात नहीं है चतुर सिंग, उपर वाले के हध से तु बचे न बचे, लेकिन मेरे हध से तेरे को कोई ने बचा सकता अगर एक बाप की अउलाद है तो एक बार मेरे सामने आकर दिखा तु भौकता बहुत है अराम के और भौकने वाले कुट्टे हमें पसंद नहीं अगर अपने बाप के अउलाद है तो आजाना मालक्षमी चौक पे हम हर साल नौरात्री को मां की पुजा करने वहां जाते हैं अरे जितनी मन्नते मांगने आया आखरी बार मांगने ये तेरी जिन्दगी के आखरी पुजा होगी ठंडा कर यकीन नहीं आता तो उस राख को मसल कर देख तेरे पालतु कुट्टे की निशानिया उसमें मौजूद है अभे हराम के तुने जलती हुई आख में हाथ डाला है हम तुम्हें ऐसे जलाएंगे कि तेरे जाने वालों को गंगा में बहाने के लिए तेरी राख भी नसीब नहीं होगी अरे मुझे जलाने की बात छोड़ मैं तो तुझा एसी महत मारूंगा ना तो तुझे द्रमीन नसीब होगी ना आस्मा है कि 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 किया चतुर सिंग का खुन ओ खुदाया ओरी बाबा दादा का खुन हो गया किस ने किया खुन अरे छोड़ो इस सब बाते मुझे तो चिंता ये है कि शेर का क्या होगा हम सब का क्या होगा दहस मत करो कमिस्नर जो आदमी चतुर सिंग जैसे खतरनाक आदमी की चिता जला सकता है वो तो हमको कभी में शंसान घट पहुंचा सकता है मगर ऐसा हर्गेज नहीं होगा सर सुनो सुनो कमिशनर कल टीवी सेंटर में जंता की अदालत प्रोग्राम में हम सब लोगों का इंटर्व्यू है ऐसा बंदोवस होना चाहिए वहाँ पर कि परिंद भी पर ना मार सके समझे कादर तो इदर रहना है यस सर अंडू तरह पीछे रह आज जंता की अदालत में जंता के सामने जंता के प्रतिनिधी मंत्री श्री बबन राव देश्मुक विपक्ष के नेता श्री चंदर सेन आजाद कानून के रक्षक इंस्पेक्टर सत्यवादी दूबे न्याय मूर्ती श्री हुकम अली जाबिर तथा इस शेहर के सबसे इस बड़े बिल्डर मिस्टर योगराज अपराधी के रूप में यहां मौजूद हैं इन सब पर यह आरोप लगाया गया है कि शहर में जो हाल ही में दंगे फसाद हुए हैं जो हत्याएं हुई थी वो सब इनकी मिली भकत थी क्या यह सच है देशमुक जी लोग आजकर राजनीती को चानून को और पुलिस को गांदी जी के तीन बंदर कहते हैं वो बंदर जिनके सामने सब कुछ होते वे भी न कुछ सुनते हैं न देखते हैं और न कुछ कहते हैं लेखे जाप, हमारे यहाँ लोकशाही है और लोकशाही में हर किसी को कुछ भी पूछने का और कहने का पूरा अधिकार होता है मैं आपकी इस बास से बिलकुल सहमत नहीं हूँ अगर ऐसा होता, तो दूसरे राज्यों की तुलना में हमारे राज में चारों और इतनी शांती कभी नहीं होती अगर चारों और शांती होती, तो पिसले दिनों हमारे शहर में जो दंगेवे, वो क्यों होते सहाब ये सब विदेशी ताकतों का हाथ है, क्या करें देखिए, मंत्री जी, जब भी देश में कोई विपत्ती आती है, तो हर मंत्री का आप ही जैसा जवाब होता है, कि इसमें विदेशी ताकत का हाथ है, अब पिछले दिनों जो भुकम भुआता है, कि इसमें भी विदेशी ताकत का हाथ था प्रलोग तो कहते हैं कि इस विपद्ति में आपके साथ विपक्ष के नेता चंदरेसेंजी का भी हाथ था और पाउं भी था यह सब बकौस है इसको हम नहीं मानता है और यह हमरे पुच का सिध्धान तो अलग है इसका पॉक्ष का सिध्धान अलग है हम लोग और दल मेरे के पुलिस को बिना मतलब बदनाम किया जा रहा है यह तो आप कहते हैं पर लोग तो कहते जब लूब कि किसी भी जगे पर पुली सही वक्त पर नहीं पहुंशे थी है हें थिदू कुछ हे था मैं ज हुआ कि यही तो रोना है कि लोग हमें गलत समस्ते हैं हमारी योजना है लोगों की समझ भी नहीं आती अब आप ही बदाईए जोपड़ फट्टी की जगा साफ सुत्री कालोनी बने तूटे फूटे गाउं की जगा रहागीरों के लिए रिसोर्स बने इसमें देज की तरकी नहीं है बोलिए पर लोग तो कहते हैं इसमें आपकी तरकी ज्यादा होती है सारा धना आप सब लोग मिलकर वटोर लेते हैं और ड़कार तक नहीं लेते है निता जी और पुलिस वाले ने तो अपनी सफाई पेश कर दी अब जसाब आप और योगरा जी अपनी सफाई में कुछ पे देखिये हम थेरे व्यापारी लोग हम अपने धंदे में गुंडों का साथ नहीं लेते हैं गुंडों का साथ आजकल कौन नहीं लेता है योगराज जी अब तो माफिया वाले भी राजनीती में उतर आये हैं और आजकल नेता लोग भी अपने क्रिमिनल रिकॉर्ड की बु वैसे मैं भी इस बाप को नहीं मनता क्योंकि हर बड़े नेता को बदनाम करने के लिए लोग कुछ भी बोलते हैं क्यों चंदरसेंजी एक दम सच वलता है आपके हर सवाल का मैं एक ही जवाब दूगा कि अगर जनता की नजर में हम गुनहगार हैं तो फिर जनता खामोश क् क्यों हमें पिछले पंद्रा साल से इस राज्य में चुनाव जिता रही है जैसाब हम पर लगाएगे सारे इल्जाम बेबुनियाद हैं हमारी सफाई में मेरा यही जवाब है अब फैसला आपके और जनता के हाथ में है तुनाईए अरे असली अदालत आज तक हमारे खिलाब फैसला नहीं सुना सकी तो यह जनता की अदालत क्या खाम सुनाएगी देश मुख तुम कभी कभी सच बोलता है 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 तुमें अपने सफाई में कुछ कहना है क्या कहना जो करना था कर दिया जो किया वो सोच समझ कर किया अब कहना आपको है फैसला सुना दीजिए मुझा मंजूर है आज नियाय मूर्ती शिरी विश्वना सिंग ने अदालत में मंत्री शिरी बवन राव देशमुग, वेपक्ष के नेता शिरी चंदर सेन आजार, नियाय मूर्ती शिरी हुकम अले जाविर, इंस्पेक्टर सत्यवादी दूबे, प्रक्यात बिल्डर योग राज, और कोक्यात सरगना, चत्रफ सिंग्चिता के गातिल, प्रताप नराइन तिलिक को भांसी के सजा सुनाई, जिन्दा आत्मी के खून के इल्जाम में भांसी की सजा, देखा है पक्या, हमें तो माता के आशिबात और बुलेट प्रूफ जैकेट ने बचा लिया, मगर वो हराम का, कानूं की मौत नहीं, चत्रफ सिंग्चिता के दी हुई मौत से मरेगा, बदा करो कौन से जिल में हैं, रताब, तुमारी फासी का दिन मुकरर हो गया है, अगर कोई अखरिक वाईश है तो बता दो, वो भी पूरी कर दे जाएगी, यहां ऐसे घुटन सी होती है, मैं इन चार दिवारियों में मरना नहीं चाहता, मुझे वही फासी दे दो करांती मैदान में, सब के सामने, जहां से इस देश में करांती की शुरुवात हुई थी, यहां ऐसे, मरो तो ज़रा ज्यादा मरो, इतना समर्ने से क्या फाइदा है, सर, परताब से को मिलने आया है, मिलने दो, मिलने दो, मा, बुडी होगे, बुडी होगे, रोखाय को, रोखाय को रहें तू, नहीं रे, यह तो खुशी के आसू है, सुचाता है, जिन्दगी भर तेरा मुह नहीं देखूगी, लेकिन तेरे बार में अख़बार में पड़ा, तू रहने गया मुझसे, और मैं चली आए अपने बेटे के पास, कैसा है रे तू, बेटा, आज तुने तिलक खांदान के नाम पर सच मुची अश्कत तिलक लगा दिया, मैं खुश हूँ, बहुत खुश हूँ, अब तो बगवान से यही प्रात्मा करूंगी, कि तुझे जन्मो जनम, मेरा ही बेटा बना करेंगी, अगले जनम में किसी मंदिर या मस्जिद की इड बन कर जिंदगी बर महां रोता रहूंगा, इस जन्मो का रोना मेरा बाकी है, दुख सिर्फ इस बात का है, मैं तेरे ले कुछ करने सकते, नहीं बिटा, तुने बहुत कुछ किया, मुझे सब कुछ मिल गया, तेरे दादाजी की आत्मा को भी शान्ती मिल गई, बस अफसूस एक की बात का रहेगा, कि दिले खांदान का दिया जलाने वाला कोई नहीं रहेगा, कोई नहीं रहेगा, यह देख अपनी पहू के लिए रखे थे, लेकर अब तो, मा, यह कलम मौली भाई, मेगा लिखती है, एक दिन के लिए हमारे खंदन की बहु बनेगी, यह, Cheese, यह, यह, मेग difे लिए यह बनला तो, यह, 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 यह? मिएची, यह? यह? एक क्ना गएणiiii हुआ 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 है हुआ है अब मुझे लटका देंगे जुबाना इसी बार आएगी आखे बार आएगी थोड़ी देर लटकता रहूँगा फिर ये मेरा भाई मुझे निचे उतार लेगा फिर आप चाचा करते घर चले जाओगे खाला खाओगे सो जाओगे उमारी ये नामर्दान गी बुष्दिली एक दिन इस देश की मौत का तमाशा इसी खामोशी से देखेगी कुछ नहीं कहना मुझे तुम्हें कुछ नहीं तुमारी जिंदगी में कोई फरक बढ़ने वाला नहीं अन्देरे में रहने के आदत पढ़िये तुमको गुलामी करने की आदत पढ़ी है पहले राजा माराजों की गुलामी की फिर अंग्रेदों की अब चंगद्दार नेताओं की और गुंडों की धनम के नाम पर ये तुम्हें बैकाते हैं तुम्हें एक दूसरे के गले काट रहे हो कटो उपर वाला भी उपर से देखता होगा तो उसे शरमाती होगी सोचता होगा मैंने सबसे खुबसूरा चीज़ बनाई थी इंसान नीचे देखा तो सब कीडे बन गए कीडे कीडे रेंगते रहो सटे रहो और मरो आये और गए खेल खतम तो जी ये मालून नहीं कलमिवाली भाई करांती लाना चाहती थी कलम के जोर पर काले वर्तमान को खतम करना चाहती थी कौन समझाओ उसकी बात को सब साले मुर्दें जिन्दा लाचे किसे चगाती ओ मैं जाग गया कुछ अच्छा काम करके जा रहा हम सुकुन है लेकिन जान में रखना तुम्हारी एक खामुशी कल तुम्हारे बच्चों के लिए रोना बन जाएगी ये कानुन वाले वर्दी वाले नेता इन्हों ने अपना इमान भेग दिया एक दुसरे को ज़राते वकट तुम्हारा इमान कहा गया था भाड में ये पिस्तु जैसा हमारा परोसिमुल आने वाले कल में अपने आपको दुनिया के नक्षे पर देखने पाएगा एक बात भूल रहा है उनके घर में जो रोटी बनती है ना उसका आटा भी विदेश की चक्की से पीच के आता है साले अपने खुद के देश में सुईने बना सकते हैं और हमारे देश को तोड़ने का सपना देखते हैं वो ये सपना देख सकते हैं क्योंकि उन्हें मालूम है ये मुर्दो का देश है वतन के लिए किसी को कोई हमड़दी नहीं है इसे तोड़ना बिल्कुल आसान है। मैं हिंदु, मैं मुसल्मान, मैं सीख, मैं फलाना, मैं ढिंका। एक लाठी को तो कोई भी तोड़ सकता है लेकिन लाठी के भारे को तोड़ना मुश्किल है। मैंने बचपल में पढ़ा था स्कूल में, ततीसरी में, मैं क्यों समझा रहा हूँ तुमको? क्यों समझा रहा हूँ? पागल हूँ मैं, बुसा भळा पढ़ा है मेरे दिमाज में, क्यों बाते कर रहा हूं इन पत्धरों से, हसो? हसो, कुष्या मनाओ, क्रांटी की रापर एक और कुट्टे की मौत मरने जा रहा है कल कोई और मरेगा हमें क्या है हम इसी तरह जिते रहेंगे है ना जिरो वै जिरो जैसे चाहिए बैसे गीओ मैं थिरा जिन्दे की जिना नहीं चाहता एला चल चल ला खेलो ये फासी नहीं हो तकती उन देश दोड़ों के खिलाव जो सरकार को सुबूत मिले है उसे थाबत होता है कि परताब ने उनको मार कर देश का उध्धार किया है इसलिए भारत के राष्ट बदी ने उसकी सजा माफ कर दी ये रहे उसके कांगजात भग दीजे भासी ये खबरदार कमिशिनर लाशों के ढेर बिचा दूँगा अगर हमारे बीच में आतो ये पासी जडता है झाल झाल क 챘ni ईएल, एाप लृग्राव की फजिरोग ?